नमस्कार, स्वागत है आप सभी का TNP NEWS में और मैं हूं आपके साथ मिशा सिंह। एक नजर डालते हैं आज की बड़ी खबरों पर। दिल्ली सरकार राजधानी में 3237 बेड की क्षमता वाले चार नए अस्पताल बना रही है, जिनका निर्माण कार्य जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा। उप मुख्यमंत्री और पीडब्ल्यूडी मंत्री मनीष सिसोदिया ने अस्पतालों के निर्माण कार्य की प्रगति को लेकर संबंधित अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक के बाद दिल्ली सरकार की ओर से जानकारी दी गई कि ज्वालापुरी में सरकार एक हजार एक सौ चौसठ बेड की क्षमता के साथ 11 मंजिला एक अत्याधुनिक अस्पताल का निर्माण करवा रही है, जिसका आधा निर्माण कार्य लगभग पूरा हो चुका है। अधिकारियों ने बताया कि पिछले दिनों सर्दियों में प्रदूषण की वजह से निर्माण कार्य में थोड़ी धीमी गति आई थी, लेकिन साल 2024 के शुरुआती महीनों में इस अस्पताल के बनने की उम्मीद है। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी जांच का सामना कर रहे दिल्ली सरकार में मंत्री सत्येंद्र जैन की मुश्किलें और भी बढ़ने वाली है। बता दें कि ईडी की तरफ से दिल्ली हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की गई है। इस याचिका में अपील की गई है कि सत्येंद्र जैन की मेडिकल जांच एलएनजेपी अस्पताल की बजाय किसी दूसरे अस्पताल में कराई जाए। एजेंसियों को शक है कि एलएनजेपी में रिपोर्ट के साथ छेड़छाड़ की जा रही है। स्वतंत्रता दिवस के लिए अभी से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। बता दें, इस बार देश को आजाद हुए 75 साल होने जा रहे हैं और देश आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। स्वतंत्र दिवस पर लाल किले की प्राचीर से भाषण देते समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने कोई पतंग ना गिरने पाए, इसके लिए इस साल पहली बार विशेष इंतजाम किए गए हैं। हाथ में बड़े-बड़े बांस लेकर पुलिस के 250 जवानों की नजदीकी इमारतों पर इस दौरान तैनाती होगी। बता दें, पिछली बार जब 15 अगस्त को प्रधानमंत्री भाषण दे रहे थे, उस समय एक पतंग कटकर उनके सामने गिर गई थी। इसे सुरक्षा में चूक मानी गई थी। नौकरी पेशा लोग काफी उत्सुक है क्योंकि केंद्र सरकार जल्द उनके पीएफ खाते में ब्याज का पैसा ट्रांसफर करेगी। इससे करीब 6 करोड़ से अधिक लोगों को फायदा होगा। बता दें कि केंद्र सरकार पहले ही पीएफ कर्मचारियों के लिए 8.1% ब्याज की घोषणा कर चुकी है। ये 40 साल में सबसे कम ब्याज है। इससे पहले सरकार ने 8.5% का ब्याज दिया है। खबरों की माने तो पीएफ पर ब्याज का पैसा 30 अगस्त को आ सकता है। हालांकि अब इस बारे में ईपीएफओ की तरफ से कोई जानकारी नहीं आई है कि ब्याज कब ट्रांसफर किया जाएगा। मुख्तार अंसारी के बेटे और सुभाषपा विधायक अब्बास अंसारी की गिरफ्तारी के मामले में नाकाम पुलिस को अदालत से राहत मिली है। पुलिस की अर्जी पर एमपी एमएलए कोर्ट ने अब्बास को कोर्ट में पेश करने की तारीख बढ़ा दी है। इससे पहले लखनऊ की महानगर पुलिस को 27 जुलाई तक अब्बास को पकड़कर कोर्ट में पेश करने का आदेश था। अब एमपी एमएलए कोर्ट ने महानगर पुलिस को 10 अगस्त तक का समय दिया है। कोर्ट के आदेश के बाद अब पुलिस को 10 अगस्त तक अब्बास को पकड़कर एमपी एमएलए कोर्ट में पेश करना होगा। बता दें कि अब्बास अंसारी की तलाश में पुलिस की 8 और टीमें लगाई गई है।
लखनऊ कमिश्नरेट के साथ ही मऊ, गाजीपुर, आजमगढ़ समेत कई जनपदों की पुलिस अब्बास को पकड़ने के लिए लगाई गई है। एसटीएफ की दो टीमें भी अब्बास की तलाश कर रही है। यूपी के कई शहरों में पुलिस टीमों की ताबड़तोड़ छापेमारी चल रही है। देश और विदेश की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहिए TNP NEWS के साथ और हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें और ताजा अपडेट्स के लिए www.tnpnews.in पर जाएं।